अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक। आज के व्लॉग में मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त ही गोला कबाब और फ्रोज़न चटनी की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का व्लॉग। तो यहाँ सबसे पहले मैंने लिया है बोनलेस चिकन, जिसको मैंने बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में काट दिया था और साथ ही यहाँ पे मैंने एक बड़ी साइज़ के प्याज लिए, इसको भी मैंने काट दिया है और साथ ही यहाँ पे मैंने थोड़े से लहसुन के जवे डाले और साथ ही अदरक के दो टुकड़े डाले हैं। मसालों में यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है, लाल मिर्च पाउडर जाएगा, कुटी लाल मिर्च जाएगी, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा नमक डाला है। उसके बाद यहाँ पे मैंने थ्री टू फोर टेबल स्पून बेसन डाला है। अगर आपके पास चने का पाउडर है ना तो आप वो भी डाल सकते हैं। इससे ये होता है ना कि जो प्याज का और हरी मिर्चों का मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाता है, यानी आपके जो कबाब हैं वो टूटते नहीं हैं, बहुत अच्छे से बन जाते हैं। और साथ ही मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाला है। अब इसका बना देंगे एक अच्छा सा पेस्ट। यहाँ पे हमारा ज़बरदस्त सा थिक सा पेस्ट हो गया रेडी। अब इसको कोयले का धुआं देंगे। जब तक कोयला गर्म हो रहा है ना तब तक यहाँ पे मैं Green chutney बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने सबसे पहले ग्रीन धनिया लेके इसको बिल्कुल छोटा छोटा कट कर दिया है। चीज़ों को पहले ही छोटा छोटा कट करके डाला करें क्योंकि बाद में हम एक्स्ट्रा पानी डालते हैं, जब वो अच्छे से ग्राइंड नहीं होती ना तो फिर एक्स्ट्रा पानी डालने से उसका वो टेस्ट नहीं रहता है। साथ ही मैंने थोड़े से लहसुन के जवे डाले हैं और साथ ही मैंने हरी मिर्चें डाली हैं और इसके अलावा मैंने यहाँ पर वन टेबल स्पून ज़ीरा डाला है, थोड़ा सा नमक डाला है और तकरीबन वन लेमन का मैंने इसके अंदर जूस डाला है। अगर आपके पास लेमन अवेलेबल ना हो ना तो आप उसकी जगह सिरका भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। उसके बाद यहाँ पे मैंने डाला है बिल्कुल थोड़ा सा काला नमक। काला नमक जो है वो ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। उसके बाद इसके अंदर जाएगा बिल्कुल थोड़ा सा पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना क्योंकि Green chutney बना रहे हैं ना तो बिल्कुल इसके अंदर पानी नहीं होना चाहिए, धनिया का अपना एक पानी निकल आएगा। अब यहाँ पे ज़बरदस्त सा हमारे पास पेस्ट हो गया रेडी। अब यहाँ पे मैंने एक आइस ट्रे लिया है, ये मैंने उस दिन ही मंगवाया था, आपने शायद मेरे प्रीवियस ब्लॉग में देखा भी हो, क्योंकि मेरे फ्रिज के अंदर जो आइस ट्रे है ना उनके ऊपर कोई भी कवर नहीं है। तो फ्रीज़ जब हम चीज़ों को करते हैं तो वहाँ पे चिकन भी होता है, मीट भी होता है, बहुत सारी चीज़ें पड़ी होती हैं ना, तो वो टेस्ट एक दूसरे के अंदर चला जाता है। तो कोशिश किया करें इस तरह के बर्तन लिया करें जिसके ऊपर कवर हो, इस तरह के आइस ट्रे लें ताकि ऊपर से बिल्कुल कवर हों, क्योंकि आइस ट्रे बहुत काम आते हैं। अक्सर हम लोग धनिया स्टोर कर रहे होते हैं, टोमेटो के क्यूब्स बना रहे होते हैं, तो फिर वो जब आप सालन बनाते हो ना तो उसके अंदर से एक मीट का या चिकन का इस तरह का टेस्ट आता है। तो इस तरह से कवर करने से ये होता है ना कि ये बिल्कुल उसी तरह फ्रेश रहती है और इसके अंदर कोई भी स्मेल नहीं आती। यहाँ पे बस मैंने इसे फ्रीज़ होने के लिए रख दिया और नेक्स्ट डे मैं इसको निकाल कर जिप लॉक बैग में डाल दूँगी, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। रोज़ाना ट्रे से निकालना मुश्किल हो जाता है ना एक एक क्यूब, तो इससे अच्छा है कि आप जिप लॉक बैग में डाल दें तो उससे एक एक लेने में आसानी हो जाती है। हेयर यहाँ पे उसी बर्तन के अंदर मसाले को यानी अलग से किसी बर्तन में निकालने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपके बर्तन बचा रही हूँ, ज़्यादा बर्तनों में ना डाला करें। फिर उसी के अंदर मैंने एक स्पून रख दिए, प्याज का छिलका भी रख सकते हैं या फिर रोटी का टुकड़ा भी रख सकते हैं, कोई भी चीज़ आपके पास अवेलेबल हो। उसके बाद उसके ऊपर मैंने कोयला रख के इसको अच्छे से धुआं दे दिए। ये वाला स्टेप आपने ज़रूर फॉलो करने क्योंकि कोयले का धुआं देने से इसका बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। अब यहाँ पे मैं इसके कबाब रेडी करूँगी। अच्छा ये जो आ, मैंने मिक्सचर बनाया आपको थोड़ा सा ये नमी वाला फ़ील होगा। आ, वो इस वजह से ना क्योंकि मैंने प्याज का पानी नहीं निकाला है तो मेरे ख़्याल में प्याज का पानी निकाल के अगर हम डालेंगे ना तो बिल्कुल परफेक्ट शेप बनेगी। टेस्ट तो इसका उसी तरह रहेगा, बहुत अच्छा टेस्ट रहेगा अगर आप इस तरह भी प्याज डालते हैं। लेकिन अगर परफेक्ट शेप चाहते हैं इसकी ना तो फिर या तो आप प्याज का पानी निकाल के डाल दें। प्या, प्याज का पानी निकालना भी काफ़ी मुश्किल होता है। इससे अच्छा है कि आप प्याज को फ्राई करके डालें तो उस तरह आपकी बिल्कुल परफेक्ट शेप आएगी। यहाँ पे मैंने एक जो है वो सीख में डाल के इस तरह बना दिया था। अगर आपके पास सीख अवेलेबल नहीं है तो इस तरह एक पेंसिल लेके उस पर भी आप इसकी अच्छी सी शेप बना सकते हैं और साथ साथ आपने हाथों पे ऑयल ज़रूर लगाना है। इससे ये होता है ना कि हाथों के साथ चिपकता नहीं है और बहुत अच्छी शेप बन जाती है। लेकिन मैं आपको यही मशवरा दूंगी कि आपने प्याज को जो है ना वो या तो फ्राई करना है या उसका पानी निकाल कर डालना है।
अब इसको स्टोर कैसे करना है, इसका सिंपल सा तरीका है, कोई भी डिस्पोजेबल बॉक्सेस हैं या कोई भी प्लास्टिक कंटेनर घर में पड़े तो उनमें डाल दें और ज़्यादा एक ही बॉक्स में इकट्ठे नहीं डालें, इस तरह लेने में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। दूर दूर थोड़े रख के और उसके ऊपर बटर पेपर रख दें या कोई भी एक्स्ट्रा शीट घर में पड़ी हो तो वो डाल के और बस इस तरह इसको टाइट बंद करके फ्रीज़ कर दें। अब इसकी रेसिपी भी इंशाल्लाह बहुत जल्द लेकर आऊँगी और आपको ज़रूर बताऊँगी कि ये कैसे बने और इसका कैसा टेस्ट था और इसके साथ मैं एक अच्छी सी कढ़ाई भी आपके लिए लेकर आऊँगी।
फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे बाहर आ गए हैं क्योंकि ये टाइम जो होता है ना वो अरहम को होता है। शाम के टाइम हम इसे अक्सर बाहर लेकर आते हैं क्योंकि हमारे यहाँ कोई बच्चा नहीं है, बहुत ज़्यादा ये तंग हो जाता है, इतना बोर हुआ होता है। और यहाँ पे मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ये हमारा जो एरिया है ना ये कंस्ट्रक्शन एरिया है, तो कोई इस तरह के पार्क्स वगैरह नहीं है पास में किसी लेके जाएँ, बस फिर हम लोग ना करीब ही कहीं चले जाते हैं, थोड़ा घुमा लेते हैं। अक्सर तो ये रास्ते में सो भी जाता है, थोड़ी हमारी भी वॉक हो जाती है और इसका भी मूड जो है ना वो थोड़ा बेहतर हो जाता है। अभी हम लोग घर जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा आज इसे घुमाया क्योंकि हम लोग ना घर से काफ़ी जल्दी निकल गए थे। इसकी टाइमिंग बड़ी ख़राब है, लंच के बाद ये बिल्कुल सोता नहीं है तो फिर हम लोग बाहर आ जाते हैं। इसकी जो टाइमिंग है ना वो मगरिब में होती है, मगरिब में सो जाता है तो फिर मजबूरन हमें भी बाहर जल्दी निकलना पड़ता है। तो खैर यहाँ पे डिनर में ना मैं अंडे आलू का सालन बना रही हूँ। जब कुछ समझ ना आए ना तो फिर बंदा अंडे आलू का सालन बना देता है। यहाँ पे बस मैंने कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा ऑयल डाला है और साथ ही दो मीडियम साइज़ की प्याज डाली है जिनको मैंने बिल्कुल हल्का सा फ्राई किया है। अब इसके बाद जो बड़ी वाली इलायची नहीं होती है, एक तो छोटी इलायची होती है, ब्लैक वाली बड़ी इलायची, वो जाएंगी और इसको आपने बिल्कुल तोड़ के डालना है। इससे जो होता है ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पे मैंने दो बड़ी इलायची ली है ब्लैक वाली।
अब इसके अंदर जाएगा वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, इसको भी मैंने बिल्कुल हल्का सा फ्राई कर दिया। और साथ ही यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए, टमाटर के अंदर ही मैंने थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया था।
और यहाँ पे मैंने दो मिनट इसे कुक किया और इसे कवर कर दिया है। जब तीनों चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी तो इसको यहाँ पे मैं इसका पेस्ट बना दूँगी। पानी की एडिशन बिल्कुल भी आपने नहीं करनी है। और फिर मैंने पेस्ट बना के उसी कढ़ाई के अंदर ये पेस्ट डाला है। अब इसको बहुत अच्छे से पकाना है ताकि इसका ऑयल जो है ना वो बिल्कुल सेपरेट हो जाए। अच्छा, मैं जब भी कोई कढ़ाइयाँ बनाती हूँ या कोई भी सालन बनाती हूँ ना तो मैं ऐसे ही करती हूँ कि पहले सारी चीज़ों को कुक करके फिर उसका पेस्ट बनाती हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, यानी डायरेक्ट से उसका पेस्ट बना के नहीं डालती हूँ। और साथ ही यहाँ पे मैंने दो आलू लिए हैं जिनको मैंने इस तरह बड़ा बड़ा कट कर दिया। आप जिस साइज़ में भी काटना चाहें, छोटा काटना चाहें काट सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़ी सी धनिया डाली है और साथ ही थोड़े से पुदीने के पत्ते डालें। अब यहाँ पे मैंने कुछ अंडे बॉईल किए हैं और अंडों को मैंने डायरेक्ट से सालन के अंदर नहीं डाला है, बल्कि इस तरह इसके अंदर बड़े बड़े मैंने कट्स लगाए हैं और फिर सालन जो है ना मैंने इसके ऊपर डाला है, यानी इसकी फिलिंग मैंने इस सालन से की है। साइडों पे भी डाल दिया, ऊपर से भी डाल दिया है, इस तरह बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा, अगर आपको कुछ समझ ना आने लगे कि क्या बनाना है तो ये अंडे आलू का सालन बना दिया करें, बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत क्विक सी रेसिपी है, स्पेशली नाश्ते में ये बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा, यहाँ पे हमारा डिनर हो गया था और अभी यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, कुछ सामान लेकर आई थी उसी को बस सेट कर रही हूँ। अभी ना मेरे ख्याल से कोई ग्यारह बारह बजे का टाइम है रात का, और हस्बैंड ने मुझे रोका भी कि छोड़ दो सुबह सेट कर देना, तो मैंने कहा नहीं नहीं बस रात में ही सेट कर देती हूँ, मुझे सुबह उठ के बहुत मुश्किल लगता है इस तरह चीज़ों को सेट करना, रात में किचन साफ़ हो तो ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ पे बस मैं कुछ डिस्पोजेबल बॉक्सेस लाई थी, ज़िप लॉक बैग चाहिए थे आपको। अगर आपने मेरा प्रीवियस व्लॉग देखा हो ना तो उसमें मैंने बताया था कि जो हमारा ओपन किचन है उसको थोड़ा सेट कर रही हूँ, थोड़ा बहुत सामान अगर वहाँ पे नहीं है तो वो लेकर आ रही हूँ। थोड़ा चैनल के लिए भी मैं चाहती हूँ कि बाहर ही थोड़ा इसको सेट कर दूँ, तो बाहर भी एक फ्रिज पड़ा है और अंदर भी एक फ्रिज पड़ा है, तो कुछ चीज़ें यहाँ पे मैं इस तरह की जो होती हैं जैसे बेकिंग के लिए कुछ चीज़ें हों या नाश्ते वगैरह की कोई चीज़ें हो ना, तो वो ज़्यादा मैं बाहर की फ्रिज में रख देती हूँ और अंदर वाले फ्रिज में हमारी जो होती हैं वो सब्जियाँ वगैरह होती हैं। तो उसके बाद यहाँ पे हस्बैंड आ गए थे। हस्बैंड को मैंने कहा कि आप ना चाय बना दें, उनको मैंने चाय पे लगा दिया था, हालांकि रात काफ़ी हो गई थी, मैंने कहा चलें सर में दर्द हो रहा है मेरे तो चाय बना दें, वो बहुत अच्छी चाय बनाते हैं। और वो चाय बनाने लगे और साथ यहाँ पे मैं सामान सेट करने लगी। अच्छा, मुझे ना आप लोगों से पूछना था कि आ, मुझे कोई बटर बता दें, बटर घर में बनाना हर वक्त तो बंदा नहीं बना सकता है। आ, बाहर जो बटर होते हैं उनमें से सबसे अच्छा ब्रांड यानी कौन सा बटर जो है वो सबसे अच्छा होता है, क्योंकि मैं सालन में बटर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ, तो आप लोगों ने मुझे ज़रूर बताना है। और साथ ही ये स्टैंड <laughs> जिसके लिए हम लोग गए थे, सिर्फ इस स्टैंड के लिए गए थे, तो साथ थोड़ा बहुत सामान मैं और भी लेकर आई थी, क्योंकि मेरा प्रीवियस व्लॉग देखा हो तो उसमें मैं कुछ सामान लेकर आई थी, ये स्टैंड हम लोग वहीं पे भूल गए थे, तो तीसरा दिन है हम लोग वहाँ से नहीं ला रहे, मैंने कहा कि आज बस लेकर आएंगे। तो बस यहाँ पे मैंने थोड़ी बहुत चीज़ें जो है वो सेट कर दी थी, किचन वगैरह साफ़ कर दिया था।
अच्छा, मुझे ना बहुत से लोग कहते हैं कि आप ही एक अच्छा सा किचन टूर लेकर आएँ, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके लिए किचन टूर भी लेकर आऊँगी। अगर आपने मेरा प्रीवियस व्लॉग देखा हो ना तो उसमें मैंने आपको बताया भी था कि मेरा जो ओपन किचन है वो बिल्कुल भी यूज़ में नहीं आ रहा है, तो आजकल मैं बस उसी को सेट करने में लगी हुई हूँ। मैंने कहा चैनल के लिए थोड़ा इसे सेट कर दूँगी। दोनों किचन में आपको मेरी वीडियोस मिलेंगी, बल्कि आज जो रेसिपी मैंने शेयर की है ना वो मैंने अंदर वाले किचन में बनाई है, जो आलू का सालन आपने आलू अंडों का सालन देखा है। तो कुछ चीज़ें मैं कभी बाहर बना दूँगी, कुछ अंदर बना दूँगी, तो आपने यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना कि ये कौन कौन से किचन इस्तेमाल करी है <laughs> क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं मामा के घर व्लॉग बना रही थी ना तो सब इतना कंफ्यूज थे कि ये क्या आपका चूल्हा कुछ और था पहले, तो अब कुछ और हो गया है। तो बस दोनों किचन में आपको मेरी इंशाल्लाह वीडियोस मिलेंगी। और यहाँ पे बस मैंने थोड़ा सा बीफ और कलेजी अच्छे से वॉश करके इसको ड्रेन कर दिया था। अब इसे मैंने ज़िपलॉक बैग्स में डाल के रख दिया था, इस तरह थोड़ी आसानी हो जाती है। यहाँ पे हमारी गर्मा गर्म चाय भी हो गई है रेडी, और साथ ही यहाँ पे भूख लग रही थी तो मैं पकवान भी लेकर आ गई थी जो कि मुझे मामा ने बना के दिए थे। पकवान की रेसिपी सब पूछते हैं तो मैं यही कहती हूँ कि मैं अपने चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ, आप वहाँ पे जाके देख लें। तो इसी के साथ साथ यहीं पे मैं अपने व्लॉग का एंड करूँगी। आई होप आपको मेरा आज का ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। इंशाल्लाह मैं आपसे मिलूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़।